नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ का अर्थशास्त्र का मॉडल सेट पेपर थ्री, सेट वन और सेट टू जो है फुल एक्सप्लेनेशन के साथ वीडियो अपलोड कर दिया गया है। तो जो भी स्टूडेंट अभी तक वो वीडियो नहीं देखे तो जाकर जरूर देखें। और दोस्तों एक बात आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप लोग कहते हैं कि पीडीएफ फॉर्म में, तो दोस्तों जैक जो है, जैक के या जेसीईआरटी के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया जा रहा है वो कभी ये नहीं कहता है कि यही क्वेश्चन रहेंगे। उनका कहना है कि ये इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहेगा तो आपका रिजल्ट बेहतर नहीं हो पाएगा दोस्तों, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं। इसलिए दोस्तों आपको जो है बेहतर समझ के आपको सारे चीज को, कॉन्सेप्ट को क्लियर रखना है, जिससे आपका रिजल्ट गंदा ना हो। तो दोस्तों अगर आप समझने के उद्देश्य से आए हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट जो है शुरू से लेकर अंत तक देखें, ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन को रटने की आवश्यकता ना पड़े। ठीक है, अगर क्वेश्चन को घुमा के दिया जाए तो भी आप इसका आंसर्स दे पाओगे, बशर्ते कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। दोस्तों थोड़ा सा मैं आप सभी के लिए जो है आप सभी से माफी मांगना चाहूंगा, मेरा दो दिनों से उतना ज्यादा तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी मैं जब भी थोड़ा महसूस करता हूं अच्छा तो मैं आप सबके सामने वीडियो लेकर आने की कोशिश करता हूं। ठीक है, तो आज जो हम लोग बात करेंगे मॉडल पेपर सेट थ्री के बारे में, और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर नहीं करते हैं तो काइंडली अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि मैं जल्द से जल्द और अच्छे बेहतरीन वीडियोस आप सभी के लिए लाऊं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला प्रश्न क्या पूछा गया है, शब्द इकोनॉमिक्स की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है। तो शब्द इकोनॉमिक्स की उत्पत्ति ग्रीक भाषा से हुई है। एक चीज याद रखिएगा दोस्तों, अर्थशास्त्र शब्द की उत्पत्ति दो ग्रीक शब्द से हुई है, यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है। वो दो ग्रीक शब्द क्या है, ओइको और एक है नोमस। ओइको का मतलब होता है एक घर तथा नोमस का मतलब होता है व्यवस्थित करना। ठीक है, इस तरह से अर्थशास्त्र शब्द का प्रयोग सीमित उपलब्ध धन से अधिकतम मितव्ययी तरीके से घर को व्यवस्थित रूप से चलाने के लिए किया जाता है। ठीक है दोस्तों, मेरे प्लेलिस्ट में जाइएगा तो व्हाट इज इकोनॉमिक्स जो है एक वीडियो बना हुआ है, उसको देखने के बाद जिस विद्यार्थी को इकोनॉमिक्स में थोड़ा भी इंटरेस्ट नहीं है उसे काफी ज्यादा इकोनॉमिक्स पढ़ने में मजा आएगा, तो आप लोग जाके उस वीडियो को जरूर देखिएगा। ठीक है, और दोस्तों इस वीडियो में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपको वीडियोज जो है एक्सप्लेनेशन के साथ चाहिए या फिर डायरेक्ट आप पीडीएफ मांग के टेलीग्राम में आंसर चाहते हैं। लेकिन टेलीग्राम में अगर मैं पीडीएफ बना के दूं तो आपका एग्जाम के लिए कोई भी फायदा नहीं होने वाला है, इसलिए मैं हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते जा रहा हूं, बशर्ते कि आप अपने कमेंट्स और लाइक के थ्रू से जो आप अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन को देख लेते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया है, एक उत्पादन संभावना वक्र प्रत्येक बिंदु क्या प्रदर्शित करता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, आर्थिक रूप से दक्ष उत्पादन। तो दोस्तों मैंने पहले भी जो है मॉडल पेपर में बताया था कि उत्पादन संभावना वक्र जो होता है देश अथवा अर्थव्यवस्था एक वस्तु का उत्पादन अधिक करना चाहते इसके बारे में बताता है। तो अगर कोई भी उत्पादन अधिक करना चाहता है उसके लिए तकनीकी विकास होना जरूरी है, और जिससे क्या हो सके आर्थिक रूप से दक्ष उत्पादन हो सके। ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते, क्या पूछा गया है।
अर्थशास्त्र का जनक किस अर्थशास्त्री को कहा जाता है? तो ये आप जानते हैं ऑलरेडी, जिन्होंने अर्थशास्त्र पढ़ा है या जो शुरू से पढ़ रहे हैं उनको मालूम होगा कि अर्थशास्त्र का जनक कौन है, एडम स्मिथ। ऑप्शन जो होगा टी यहाँ करेक्ट होगा। ठीक है दोस्तों, एक चीज इसमें भी याद रखिएगा, अर्थशास्त्र के जो उद्गम को सन 1776 में प्रकाशित होने वाली एडम स्मिथ की पुस्तक राष्ट्र के धन के स्वरूप तथा उसके कारणों की खोज से पहचाना गया था। ठीक है, an inquiry into the nature and causes of wealth of nation. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर पे क्या पूछा गया दोस्तों, देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पे पूछा गया निम्नलिखित में से भारत का अर्थशास्त्री कौन है। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को कुछ अर्थशास्त्रियों का नाम मालूम होना चाहिए। मैं इस पर अलग से एक वीडियो भी बना दूंगा जिसमें से कुछ भारतीय अर्थशास्त्री भी है जो काफी ज्यादा फेमस है। उसमें से दो है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन सी जो है रघुराम राजन। ठीक है, जो ये आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, तो ये जो है भारतीय अर्थशास्त्री है। उसमें से और भी कई अर्थशास्त्री है जैसे अमर्त्य सेन है, ठीक है, उसके बाद कौशिक बासु है, डॉक्टर मनमोहन सिंह और भी कई भारतीय अर्थशास्त्री है जिसका मैं अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा और उनका क्या योगदान रहा है अर्थव्यवस्था में उनके बारे में भी मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, अभी जान लीजिए कि इसमें जितने भी ऑप्शन है उसमें से कौन है आपका रघुराम राजन जो है भारतीय अर्थशास्त्री है जो आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पे क्या पूछा गया है, अर्थशास्त्र मानव कल्याण का अध्ययन है, यह कथन किस अर्थशास्त्री का है। ठीक है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो एडम स्मिथ थे वो धन का विज्ञान के रूप में अर्थशास्त्र को परिभाषित किए थे। ठीक है, और उसके बाद आते हैं कौन, आपका अल्फ्रेड मार्शल, जिन्होंने जो है अर्थशास्त्र को कल्याण के रूप में परिभाषित किया था। उनका जो एक पुस्तक था दोस्तों याद रखिएगा, उसका नाम क्या था, प्रिंसिपल ऑफ economics. कब प्रकाशित हुआ था दोस्तों, 1890 में प्रकाशित हुआ था। इनकी पुस्तक स्पष्ट रूप से जो है अर्थशास्त्र को मानव कल्याण का विषय बताया है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अल्फ्रेड मार्शल। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छह को देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसका अध्ययन व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एक फार्म के संतुलन। तो दोस्तों याद रखिएगा व्यष्टि अर्थशास्त्र जो होता है वे अर्थशास्त्र होता है जिसमें केवल एक व्यक्तिगत स्तर की इकाई का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, तो वे अर्थशास्त्र जिसमें केवल एक व्यक्तिगत इकाई की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है उसे व्यष्टि अर्थशास्त्र कहते हैं। जैसे एक उपभोक्ता का व्यवहार, एक उत्पादक, एक फार्म, ये सभी क्या आ जाएगा, इसलिए जितने भी एक का बात करेंगे वो सभी आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत आएगा। और बाकी जितने हम लोग अगर पूरा देश को लेकर बात करें तो वो सभी किसमें आएगा दोस्तों, वो सभी आपका समष्टि अर्थशास्त्र में आएगा। जैसे राष्ट्रीय आय का निर्धारण, बेरोजगारी का अध्ययन, ये सब पूरा जो है एक सेपरेट वाइज नहीं देखा जाता है, इसको पूरा होल देखा जाता है तो जो पूरा होल वाइज देखा जाएगा वो समष्टि में आएगा, लेकिन अगर हम एक का बात करें तो वो किसमें आएगा दोस्तों, आपका व्यष्टि में आएगा। तो यहाँ पे व्यष्टि पूछा गया तो आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है, एक फॉर्म के संतुलन। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ दोस्तों न्यूमेरिकल दिया गया है एक क्वेश्चन, ठीक है। अगर आप लोग न्यूमेरिकल को अगर मैं डायरेक्ट बता दूं कि यहाँ पे इसका आंसर ये होगा, ठीक है, तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो नहीं पाएगा। तो इसलिए दोस्तों न्यूमेरिकल्स जो है इकोनॉमिक्स का, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर रखें, क्योंकि ये जो है आपको चेंज करके भी दिया जा सकता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या पूछा गया, किसी वस्तु का मांग फलन Q equals to twenty minus P, जहां P जो है ग्रेटर देन और बराबर है कि किससे, आपका P जो है लेसर देन और बराबर किसका है, 10 का, तथा बाजार में उस वस्तु का जो है उपभोक्ता 20 उपभोक्ता है, ठीक है। तो वस्तु के लिए बाजार मांग फलन ज्ञात करें, निकालने बोला गया है। तो वस्तु के लिए बाजार मांग फलन निकालने के लिए यहाँ लिख सकते हैं जो आपको दिया गया है, P आपका दिया गया है आपका Q equals to, sorry Q equals to दिया गया है ट्वेंटी माइनस टू पी, ठीक है। तो यहाँ पे हम बैठा सकते हैं कितना उपभोक्ता का बात किया 20, तो यहाँ पे अगर इसका इक्विवेलेंट अगर निकाल रहा है तो 20 माइनस ट्वेंटी इंटू पी कितना निकल जाएगा दोस्तों, 400 माइनस फोर्टी पी, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन बी पे, तो ये आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, अर्थशास्त्र में उपयोगिता से क्या तात्पर्य है। तो मैंने पहले भी वीडियोस में बताया है इसके बारे में। तो दोस्तों इसका मतलब होता है उपयोगिता वही होती है जहां पे हमें संतुष्टि मिलती है, अपनी आवश्यकताओं की संतुष्टि मिलती है। तो ऑप्शन सी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, वह कोई भी वस्तु विशेष में जो होता है किसी उपभोक्ता की आवश्यकता विशेष की संतुष्टि की क्या होता है, निहित क्षमता होता है, जिसके कारण ही वो क्या करता है, उसका उपभोग करता है। तो यही आपका क्या कहलाता है, उपयोगिता कहलाता है, ठीक है। तो उपयोगिता के बारे में कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है, और उपयोगिता का सबसे बेहतरीन यहाँ पे क्या होगा, आवश्यकताओं की संतुष्टि। अगर आपको उस चीज़ से, अगर उस चीज़ का वैल्यू नहीं मिल पाता है, आप जिस चीज़ के लिए खरीदे हैं, तो आप दोबारा उस चीज़ को नहीं खरीदिएगा, ठीक है। तो इसलिए हमें क्या होना चाहिए, जिस चीज़ पर हम खर्च कर रहे हैं उससे हमें क्या होना चाहिए दोस्तों, संतुष्टि मिलना चाहिए, ठीक है। आगे क्वेश्चन पे चलते दोस्तों, क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर नाइन पे पूछा गया है निम्नलिखित में से किसका मान ऋणात्मक हो सकता है, ठीक है। तो ऋणात्मक किसका हो सकता है दोस्तों, सीमांत उपयोगिता का। ऑप्शन डी जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मैंने इसके बारे में पहले भी आपको वीडियोस में एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन पे क्या पूछा गया, संतुलन की अवस्था में एक उपभोक्ता वस्तु के उपभोग से डैश उपयोगिता प्राप्त करता है। तो जब संतुलन होता है तो एक जो होता है उपभोक्ता वो कैसा उपयोगिता प्राप्त करता है, आपका कैसा उपयोगिता प्राप्त करता है, अधिकतम। क्या होगा दोस्तों, अधिकतम यहाँ करेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या पूछा गया, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे देख सकते हैं, एक बजट रेखा पर अवस्थित किसी बंडल के क्रय करने पर उपभोक्ता की आय, उपभोक्ता की डैश आय खर्च होती है। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह पे। यहाँ पे आपको एक फिगर दिख रहा है जो कि हर सेट में दिया जा रहा है, यानी ये क्वेश्चन आपका जो है आपका एग्जाम में एकदम फिक्स हो चुका है कि ये आएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका करेक्ट क्या पूछा गया, क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 में पूछा गया, निम्न रेखा चित्र में मांग रेखा ए बी के मध्य बिंदु जी पर मांग की लोच क्या होगी। तो यहाँ पे जी जो देख रहे हैं आपका एग्जैक्ट जो है मिडिल पॉइंट पे है। और जब मिडिल पे होता तो मैंने क्या बताया था, ई जो होगा आपका इक्वल होगा 1, यानी जो मांग होगा वो इकाई के बराबर होगा, जो मांग की लोच होगा वो क्या होगा, इकाई के बराबर, ठीक है। तो यानी ये एक के बराबर है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी जो होगा आपका करेक्ट हो जाएगा। नंबर 13 पे क्या पूछा गया दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से उदासीन वक्र विश्लेषण की एक मान्यता कौन नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन बी भी करेक्ट है, उपभोक्ता एक विवेकशील प्राणी होता है, ये भी सही है। उपभोक्ता का अधिमान एकदिष्ट होता है, ये भी सही है। उपयोगिता का क्रमवाचन जो होता है माप संभव है, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पे जो नहीं पूछा गया, मान्यता नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो होगा आपका करेक्ट होगा, क्योंकि उपयोगिता को गिनती की संख्या में नहीं मापा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका नहीं पूछा गया, इसलिए कौन सा आंसर करेक्ट होगा, ऑप्शन ए जो होगा आपका करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर 14 पे देख सकते हैं, एक उपभोक्ता अपनी आय 20 रुपए को दो वस्तुओं, ठीक है, दो वस्तु कौन कौन सा है दोस्तों, रसगुल्ला और गुलाब जामुन पर खर्च करने को इच्छुक है, ठीक है। कितना रुपया खर्च करने को इच्छुक है, 20 रुपया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या कहा गया है, दोनों वस्तु की कीमतें क्रमशः कितना दिया गया, 4 और 5 रुपए है, और मात्रा कितना दिया गया, एक्स और वाई, ठीक है। तो रसगुल्ला का जो मात्रा है आपका, रसगुल्ला का मात्रा दिया गया है कितना दोस्तों, एक्स, और आपका गुलाब जामुन का दिया गया कितना दोस्तों, वाई, ठीक है। और इन दोनों पर खर्च कितना करके कर रहे हैं आप, एक जो गुलाब जामुन है, रसगुल्ला है उसके लिए 4 यानी फोर एक्स, क्या होगा दोस्तों यहाँ पे फोर एक्स, और गुलाब जामुन के लिए कितना कर रहे हैं आप, 5 रुपए यानी फाइव वाई, और कुल कितना खर्च कर रहे हैं अपनी आय का, 20 रुपया, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट इक्वेशन क्या बनता है, four x plus five y equal to twenty, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको कहाँ पे दिख रहा है दोस्तों, four x plus five y equal to twenty, option C पे, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया देख सकते हैं 15 पे, निम्नलिखित में से दो वस्तुओं का कौन सा संयोग प्रतियोगी वस्तुओं का संयोग है। तो प्रतियोगी वस्तुओं का संयोग पूछा गया दोस्तों। इससे पहले जो है मैंने आपका पूरक वस्तु के बारे में बताया था कि जो वस्तु एक दूसरे के बिना अपना कार्य को पूरा संभव नहीं कर पाता वो पूरक वस्तु में आता है। जैसे आपका चाय अगर बनाना है तो बिना चीनी का नहीं बन पाएगा, कार जो है बिना पेट्रोल का नहीं दौड़ पाएगा, ब्रेड और बटर को जो है साथ में लिया जाता है। तो दोस्तों ये सभी क्या था, पूरक वस्तु था। लेकिन कौन सा ऐसा वस्तु है जो पूछा गया प्रतियोगी वस्तु है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो आपका पेप्सी और कोको कोला है ये दोनों ही क्या काम करता है, दोनों ही जो है कोल्ड ड्रिंक है। क्या है दोस्तों, कोल्ड ड्रिंक है। अब उपभोक्ता पर डिपेंड करता है कि वो कौन सा कोल्ड ड्रिंक को पीना में इंटरेस्ट है, ठीक है। तो वो ये दोनों में ही जो है क्या होगा, मार्केट में कंपटीशन होगा, ठीक है, जिसे उपभोक्ता जब चाहे अपनी मर्जी से उस चीज़ का उपभोग कर सकता है। तो ये दोनों मार्केट में दोनों जो है का काम जो है उपभोक्ता जो है किस दृष्टि से देखता है, इसे कोल्ड ड्रिंक के रूप में देखता है, लेकिन अपने रुचि के हिसाब से उसे खरीदता है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रतियोगी वस्तु में से पूछा गया तो आपका कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन डी जो होगा करेक्ट होगा। तो दोस्तों आशा करते हैं ये जो है इसके बाद से आपको पूरक और प्रतियोगी वस्तु में अंतर क्लियर हो चुका है। आगे क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, अब क्वेश्चन आपका छूटना नहीं चाहिए एग्जाम में, कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, आपका सारा आंसर बनते जाएगा, ठीक है। बशर्ते कि आप वीडियोस को ज़्यादा शेयर करें, वरना मैं आगे आप लोगों के डिमांड पर डायरेक्ट आंसर भी बता सकता हूं, ठीक है, तो उससे कुछ फायदा होने वाला है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 16 पे देख सकते हैं दोस्तों, यदि किसी वस्तु की मांग रेखा कीमत अक्ष जो दिया गया वाई अक्ष के समांतर है तो वस्तु की मांग की कीमत लोच का मान क्या होगा। तो वाई अक्ष के समांतर बोला गया है दोस्तों, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि क्या बोला गया, वाई अक्ष के समांतर। तो वाई अक्ष के समांतर अगर बोला गया है तो उसका क्या होगा, मांग की, मांग की कीमत लोच। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है आपका, शून्य होता है। क्या होता है दोस्तों, शून्य। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 17 क्या बोला गया है, उत्पादन से क्या तात्पर्य है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 पे बोला गया उत्पादन से क्या तात्पर्य है। तो दोस्तों मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ जो आगत होता है निर्गत में रूपांतर होता है, नई उपयोगिताओं का सृजन होता है उत्पादन में, उसके बाद साधनों की सहायता से वस्तु और सेवाओं का क्या होता है, निर्माण होता है। तो ये मैंने पहले भी बताया था कि इन सभी फीचर्स के साथ जो है उत्पादन का कार्य को किया जाता है। तो यहाँ पे तीनों ही ऑप्शंस जो है आपका करेक्ट है, इसलिए आपका ऑप्शन डी जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। Option D is the correct answer, इनमें से सभी। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, प्रतिवर्त परिवर्ती साधन के सापेक्ष कुल उत्पादन में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है। तो कुल परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है, सीमांत उत्पाद कहा जाता है। यहाँ पे ऑप्शन बी जो होगा आपका करेक्ट होगा। उसके बाद दोस्तों क्या पूछा है, उत्पादक कौन होता है, ठीक है। तो उत्पादक कौन होता है दोस्तों, यहाँ पे पहला ऑप्शन ही देख सकते हैं क्या दिया गया, साधनों की सहायता से वस्तु और सेवाओं की निर्माण करने वाला व्यक्ति, ठीक है। जो आपके पास साधन उपलब्ध है और उसे अगर कोई जो है उसको क्या करता है, वस्तु और सेवाओं का निर्माण कर देता है, तो वही व्यक्ति क्या कहलाता है, उत्पादक कहलाता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए ही आपका यहाँ पे करेक्ट हो जा रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 20 काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों और इसे आप लोग ध्यान से समझ के इसे कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 पे पूछा गया है कि उत्पत्ति के साधनों की 5 इकाई, कितना इकाई बोला गया है दोस्तों, 5 इकाई के प्रयोग से कितना वस्तु का उत्पत्ति होता है आपका 24, ठीक है। और उत्पत्ति के साधनों के 6 इकाइयों के प्रयोग से कितना होता है, 30 इकाइयों का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो 5 इकाई का प्रयोग से आपका 5 इकाई के प्रयोग से आप क्या कर रहे हैं, कितना इकाई उत्पादित कर रहे हैं, 24 इकाई। कितना इकाई उत्पादित कर रहे हैं, 24 इकाई का आप उत्पादन कर रहे हैं, ठीक है। वहीं दोस्तों 6 इकाई के उपभोग से आप कितना कर रहे हैं, 30 इकाई का उत्पादन कर रहे हैं, ठीक है। 30 इकाई का क्या कर रहे हैं आप, उत्पादन कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, पूछा गया है क्या कि सीमांत उत्पाद का मान पूछा गया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि सीमांत उत्पाद होता क्या है आखिर, ठीक है। तो सीमांत उत्पाद क्या होता है, परिवर्तनशील साधन यानी श्रम की एक अतिरिक्त इकाई और लगने से कुल उत्पाद में होने वाली वृद्धि को सीमांत उत्पाद यानी मार्जिनल प्रोडक्ट कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहला कितना था, पांच इकाई का यूज करते थे, ठीक है, पांच इकाई का प्रयोग करते थे। कितना बढ़ा दिए, एक इकाई अगर अतिरिक्त हम बढ़ा देते हैं, कितना बढ़ा दे रहे हैं, पांच से कितना इकाई बढ़ाए, एक अतिरिक्त इकाई मतलब छह इकाई बढ़ाए, तो आपका जो होता है कुल उत्पाद में कितना का वृद्धि हो जा रहा है। तो यहाँ पे आप कुल उत्पाद में कितना का वृद्धि हो रहा है आप देख सकते हैं, तीस से चौबीस को माइनस करेंगे तो कितना अतिरिक्त इकाई मिल जा रहा है हमको, छह अतिरिक्त इकाई मिल जा रहा है। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कंसेप्ट क्लियर हुआ। याद रखिएगा सीमांत उत्पाद का मतलब होता है कि परिवर्तनशील साधन यानी श्रम की एक अतिरिक्त इकाई और लगने से क्या होता है, कुल उत्पाद में होने वाली वृद्धि को सीमांत उत्पाद कहते हैं, ठीक है। देखिए पांच था, उससे क्या हो गया, एक अतिरिक्त इकाई बढ़ाए तो चौबीस पहले होता था, जस्ट एक बढ़ाने से आपका कितना इकाई बढ़ जा रहा है दोस्तों, छह अतिरिक्त इकाई आपको एक्स्ट्रा मिल जा रहा है। तो वही क्या है आपका सीमांत उत्पाद है। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, तो इसे नोट कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। क्वेश्चन को घुमा के पूछ सकता है, इसलिए मैंने इसे एक्सप्लेन करके बताया, बशर्ते आप लोग का जैसा चॉइस हो, ठीक है, आप लोग नीचे बताइएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे क्या पूछा गया, किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई के विक्रय से प्राप्त आगम को क्या कहा जाता है। तो ठीक है, तो यहाँ पे फिर कहा गया, देखिए एक अतिरिक्त इकाई, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है, जब एक अतिरिक्त इकाई से कुछ भी बात करें तो उसे हम लोग सीमांत कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे करेक्ट होगा, सीमांत आगम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बाईस पे चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ किस प्रकार की लागत में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर बाईस का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी जो होगा, कुल परिवर्तनशील लागत, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, किसी वस्तु का पूर्ति वक्र मूल बिंदु से गुजरता है तो पूर्ति की कीमत लोच का मान, ठीक है, क्या होगा। तो पूर्ति की कीमत लोच का मान क्या होगा दोस्तों, मूल बिंदु से अगर गुजर रहा है तो आंसर क्या होगा, शून्य होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया, मान लीजिए कि एक बाजार में तीन एक जैसे फार्म है तथा वस्तु की कीमत पाँच रुपए प्रति इकाई पर एक फार्म वस्तु की पचास इकाई की पूर्ति करता है, तो वस्तु की बाजार पूर्ति क्या होगी, ठीक है। तो आपको ये कैलकुलेट करके निकालने के लिए बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन फार्म है, कितना फार्म है दोस्तों, तीन आपके यहाँ पे फार्म दिया गया है और वस्तु की पचास इकाई की पूर्ति कितना करता है, वस्तु की कितना इकाई की पूर्ति करता है दोस्तों, पचास इकाई की पूर्ति करता है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जा रहा है, तीन फॉर्म पचास इकाई की पूर्ति करता है, यानी डेढ़ सौ इकाई आपका करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन कहाँ है, डेढ़ सौ, ऑप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे क्या पूछा गया दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी नोट कर लीजिएगा।
एक उत्पादक किसी वस्तु की पांच इकाई बेचकर कितना रुपए, पचास रुपए, तथा छह इकाई बेचकर कितना रुपए, सत्तर रुपए प्राप्त करता है। तो क्या निकालने के लिए बोला गया, सीमांत आगम यानी मार्जिनल रेवेन्यू निकालने बोला गया है। और मार्जिनल रेवेन्यू का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, delta T R by delta Q, ठीक है, delta T R by delta Q. अब बोलिएगा सर डेल्टा टी आर और डेल्टा क्यू क्या है, तो दोस्तों एम आर का मतलब तो समझ चुके हैं कि मार्जिनल रेवेन्यू यानी आपका सीमांत आगम, ठीक है। और दोस्तों डेल्टा टी आर का मतलब हो गया कुल आगम में परिवर्तन, क्या बोलते हैं इसको दोस्तों, कुल आगम में परिवर्तन। और डेल्टा क्यू का मतलब होता है बेची गई इकाई में परिवर्तन, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो पहला दिया गया है क्या, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका कुल आगम में जो परिवर्तन हुआ है कितना का हुआ, पहले आप देखते हैं यहाँ पे पहले कितना था, पचास था, अब कितना हो गया सत्तर। तो यानी आप अंतर निकालने के लिए क्या करेंगे, सत्तर माइनस क्या करेंगे, पचास, ठीक है। और वहीं दोस्तों आपका बेची गई मात्रा में परिवर्तन क्या हुआ, पहले कितना मात्रा बेचा गया था दोस्तों, पाँच, और अभी छः, तो अंतर निकालने के लिए छः माइनस पाँच, तो आपका आंसर कितना आएगा दोस्तों, यहाँ पे आपका हो गया पचास में से सत्तर में से पचास गया तो आपका हो गया बीस, और छः में से पाँच गया तो एक, यानी कितना दोस्तों बीस। यहाँ पे बीस रुपए जो होगा आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन कहाँ पे है दोस्तों इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन डी पे। तो याद रखिएगा दोस्तों कि सीमांत आगम किसे कहते हैं, उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई से कुल आगम में हुई वृद्धि को सीमांत आगम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसे याद रखिएगा और इसे कॉपी में जरूर बना लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो बिल्कुल लाइक और शेयर कीजिएगा, क्योंकि जितना जल्दी आप लोग अपना रिव्यू दीजिएगा मैं उतना जल्दी आप लोगों के लिए वीडियोस लाने की कोशिश करूंगा, ठीक है, चाहे मेरा तबीयत ठीक रहे या ना रहे, ठीक। क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे क्या पूछा गया, लाभ अलाभ बिंदु की प्राप्ति होती है जब, ठीक है, तो लाभ और अलाभ की बिंदु प्राप्त होती है कब, जब क्या होता है, जो टीआर होता है वो एमसी के बराबर होता है, ठीक है। टोटल जो रेवेन्यू होगा मार्जिनल कॉस्ट के क्या होगा, बराबर होगा तब, ठीक। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पूछा गया है, अल्पकाल में एक उत्पादक उत्पादन बंद करता है जब कीमत क्या होता है, जब कीमत जो होता है न्यूनतम ए वी सी से कम होती है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। इसका जो है मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करना पड़ेगा और ये काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा, तो मैं इसका अलग से एक सेपरेट वीडियो ही बना दूंगा इस टॉपिक पर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे पूछा गया है, दीर्घकाल में एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म को किस प्रकार का लाभ प्राप्त होता है, ठीक है। तो दीर्घकाल बोला गया यहाँ पे, ठीक है। इसके पहले क्वेश्चन में देखे होंगे मॉडल सेट में अल्पकाल के बारे में बात किया था, अब यहाँ बात किया गया दीर्घकाल में एक पूर्ण प्रतियोगी फर्म के लिए, ठीक है, तो किस प्रकार का लाभ प्राप्त होता है। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, सी जो होगा आपका करेक्ट हो जाएगा सामान्य। यानी जब दीर्घकाल में आपका पूर्ण प्रतियोगी फॉर्म होता है तो यदि आप वहां पे किसी चीज़ को खरीदने, किसी चीज़ को अगर आप पाँच रुपए में इन्वेस्ट किए हैं बनाने के लिए या उत्पादन के लिए, और आपको जो है रिटर्न भी कितना रुपए मिल जाता है, पाँच ही रुपए मिल पाता है, तो आपका जो है यहाँ पे ना तो लाभ हो रहा है, ना लाभ, लाभ भी नहीं हो रहा है और ना हानि हो रहा है, ना तो हानि हो रहा है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, आपका जो यहाँ पे लाभ किस प्रकार का होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, सामान्य, ठीक है, यानी ना लाभ ना हानि, ठीक। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उनतीस, इसे भी पेन पेपर से साथ में बनाइएगा। अगर आप इकोनॉमिक्स बनाने के लिए बैठे हैं, खास करके मेरे वीडियोस देखते हैं तो, तो पेन एंड पेपर लेके बैठिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे, आपको इसके बारे में जानना जरूरी है। और इसे भी वीवीआई कर लीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये सेट जो है आपका बेस्ट सेट में से है, तो इसे आप लोग जो है एकदम शुरू से लेकर अंत तक देखकर इसे सॉल्व करके कॉपी में रखिएगा बना के, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे पूछा गया उनतीस पे, एक वस्तु की मांग और पूर्ति क्रमशः दिया हुआ है, ठीक है, Q इक्वल्स टू आपका दिया हुआ है टेन माइनस टू पी, ठीक है, तथा आपका Q इक्वल्स टू दिया है फाइव प्लस थ्री पी, तो सामान्य कीमत निकालने बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक चीज याद रखे होंगे कि आपका क्या होता है, मार्केट इक्विलिब्रियम जब होता है, बाजार जब संतुलन में होती है, तो वस्तु की जो मांग होती है, वस्तु की मांग जो होती है वो क्या होती है, पूर्ति के बराबर होती है। यानी जो आपका वस्तु की मांग यानी क्यू डी डिमांड, ठीक है, और वस्तु की पूर्ति जो होगा क्यू एस, ये दोनों आपस में क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ पे इन दोनों का वैल्यू को भी हम लोग पुट कर देते हैं। मांग का क्या कितना दिया है दोस्तों, आपका दिया है टेन माइनस टू पी, ठीक है, और वहीं दोस्तों आपका पूर्ति का क्या दिया हुआ है, आप देख सकते हैं फाइव प्लस क्या थ्री पी, ठीक है, डिमांड का और सप्लाई यानी मांग और पूर्ति का, ठीक है, ये दोनों आपस में क्या होता है, बाजार संतुलन की अवस्था में ये दोनों बराबर होती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो P है उसको P के तरफ लेके चलते हैं, थ्री पी के पास किसको लेके चलते हैं, टू पी को, माइनस में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दस प्लस में है और यहाँ फाइव प्लस में है, इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस में, तो दस में से पाँच जाएगा कितना बचेगा, पाँच, और तीन और दो कितना होगा, फाइव पी, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों P अगर निकालना रहे तो P बराबर पाँच बट्टे क्या होगा, पाँच, काटेंगे तो कितना आएगा आंसर, वन, कितना आ रहा दोस्तों, वन यहाँ पे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, वन जो होगा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस पे क्या पूछा गया दोस्तों, किसी वस्तु की कीमत में पाँच प्रतिशत की वृद्धि करने पर उसकी पूर्ति की मात्रा में चार प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, तो पूर्ति की कीमत लोच निकालने बोला गया है। तो पूर्ति की कीमत लोच का मैंने पहले भी वीडियोस में बताया था और ये रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसे स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या इसका फॉर्मूला बताया था कि पूर्ति की मात्रा में प्रतिशत परिवर्तन, तो पूर्ति की मात्रा में कितना प्रतिशत परिवर्तन है दोस्तों, चार, ठीक है, और कीमत में अनुपातिक परिवर्तन कितना है दोस्तों, कितना प्रतिशत, पांच। तो जब इसको इससे डिवाइड दीजिएगा तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो दशमलव आठ, ठीक है। तो जीरो दशमलव आठ कहाँ पे है दोस्तों? ऑप्शन जो है आपका सी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या पूछा गया दोस्तों, वीवीआई कर लीजिएगा, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो दोस्तों इसके बारे में आपका कंसेप्ट जो है क्लियर होना चाहिए। किसी फर्म के लाभ को इनमें से किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा, profit is defined as the difference of total revenue over total cost of the firm, ठीक है। यानी दोस्तों लाभ को फर्म की कुल लागत टीसी यानी टोटल कॉस्ट पर कुल राजस्व यानी टोटल रेवेन्यू के अंतर के रूप में, अंतर यानी माइनस, ठीक है, सबट्रैक्ट के रूप में परिभाषित किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यानी आपका फॉर्मूला क्या बैठ रहा है, फॉर्मूला जो होगा प्रॉफिट का क्या होगा, T R total cost minus, ठीक है, टोटल रेवेन्यू माइनस क्या, total cost, total revenue minus total cost, यानी कुल राजस्व माइनस कुल लागत, ठीक, याद रखिएगा। तो यह ऑप्शन आपको कहां पे देखने को मिल रहा है दोस्तों, ऑप्शन ए पे, तो ये करेक्ट हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एक फर्म के संतुलन के लिए किस शर्त का पूरा होना आवश्यक है? तो फर्म को संतुलन में लाने के लिए कैसा शर्त जो है पूरा होना चाहिए? दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका M R equal to M C, ठीक है। तो जो मार्जिनल रेवेन्यू होगा वो मार्जिनल कॉस्ट का क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, ठीक है। एक फर्म अधिकतम लाभ के लिए दो शर्त को पूरा करना होता है, जिसमें होता है M R equals to M C, marginal revenue जो होगा मार्जिनल कॉस्ट का बराबर होना चाहिए, और एम सी रेखा एम आर को नीचे से काटे, ये ऐसा होना चाहिए, जैसा कि आप फिगर में दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस पे क्या पूछा गया दोस्तों, एक पूर्ण प्रतियोगी बाजार में वस्तु की संतुलन कीमत में वृद्धि हो सकती है जब, कब दोस्तों, जब आपका पूर्ति में कमी होती है तब, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है, श्रम से क्या तात्पर्य है? तो ऑप्शन ए दिया गया है कुशल श्रमिकों की संख्या। तो दोस्तों अगर हम कुशल श्रमिकों की संख्या बढ़ाते रहें, अगर वो कुछ काम ही ना करे, उसका रिजल्ट और आउटपुट ना मिले, तो क्या उसे हम श्रम कहेंगे? जैसे मैं आप लोगों को पूरा दिन रात मेहनत करके पढ़ाने की कोशिश करता हूं, अगर आप उसका रिजल्ट नहीं दे पाते हो बेहतर, तो मेरा पढ़ाने का कोई भी तात्पर्य नहीं निकल पाएगा, ठीक है। तो बेहतर तरीके से पढ़िए। उसके बाद दोस्तों ऑप्शन बी जो बोला गया है अकुशल श्रमिकों की संख्या, ठीक है, पूरा एकदम बिना ट्रेंड वाला हम बढ़ा दिया संख्या, ठीक है, तो उससे कुछ फायदा होगा, कुछ हमको रिजल्ट मिलेगा, कुछ काम ही नहीं हो पाएगा पूरा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों दिया गया है सी भी दिया गया श्रमिकों की संख्या, तो श्रमिकों की संख्या हम बढ़ाते गए हैं, उससे क्या मेरा कुछ काम निकलेगा? इससे कुछ भी काम नहीं निकलने वाला है, ठीक है। केवल संख्या बढ़ाने से कोई भी काम नहीं निकलता है। अगर मैं यहाँ पे कोई घर बनाना चाहता हूँ और श्रमिक का संख्या बढ़ा दिए और वो लोग घर को बनाता ही नहीं है, तो फिर कुछ फायदा घर बनकर तैयार होगा? केवल सैनिक जो है हाथ पकड़ के खड़े रहेंगे, उसका संख्या बढ़ाते रहेंगे, उससे कुछ फायदा होने वाला नहीं है जब तक कोई भी जो है ईंट का नींव अपने श्रम के साथ वहाँ पे ना रखे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन डी को देख सकते हैं, यहाँ पे क्या बोला गया है, ऑप्शन डी बोला गया एक व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य घंटा, ठीक है। जो व्यक्ति एक घंटा या किसी भी कार्य को पूरा करता हो किसी भी समय तक में, ठीक है, रिजल्ट देता हो किसी भी समय कार्य को पूरा करके, तो वही क्या कहलाता है, श्रम कहलाता है। ठीक है दोस्तों, इसे हम लोग इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, कोई काम करे और उसका कुछ हमें रिजल्ट मिले या आउटपुट मिले तभी हम उसे क्या कहेंगे, श्रमिक कहेंगे। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते, क्या पूछा गया और 35 पे क्या पूछा गया दोस्तों, देख सकते हैं 35 पे पूछा गया है, यदि श्रम का सीमांत उत्पाद यानी M L M P L तथा वस्तु का मूल्य पी है तो श्रम के सीमांत उत्पाद का मूल्य ज्ञात करने का सूत्र। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, P into M P L, that means price of commodity into marginal product of labour, वस्तु का मूल्य गुने श्रम का सीमांत उत्पाद, ये होता है इसका सूत्र, याद रखिएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 36 क्या पूछा गया है, एक एकाधिकारी वस्तु की मांग की लोच एक से अधिक होती है जब, कब दोस्तों, जब जो होता है आपका सीमांत आय क्या होता है, धनात्मक होता है तब। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 37 पे क्या पूछा गया, दीर्घकाल में संतुलन अवस्था में एकाधिकार की तुलना में पूर्ण प्रतियोगी बाजार में उत्पादन की मात्रा डैश होती है। तो उत्पादन की मात्रा क्या होती है उस सिचुएशन में दोस्तों, अधिक होती है। ठीक है, याद रखिएगा। विभेदीकृत कीमत किस बाजार की विशेषता है, तो विभेदीकृत जो होता है कीमत किस बाजार की विशेषता होता है दोस्तों, तो याद रखिएगा 38 का जो होगा आपका आंसर होगा एकाधिकार। तो दोस्तों याद रखने के लिए आप याद रख सकते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं डिफरेंशिएटेड प्राइस। ठीक है, तो ये क्या होता है, एक मूल्य निर्धारण रणनीति जिसमें एक कंपनी अलग-अलग ग्राहक से खरीद या सेवा के समय एक ही उत्पाद के लिए अलग-अलग मूल्य क्या करता है, निर्धारित करता है। इसे हम लोग और किस नाम से जानते हैं, इसे भेदभावपूर्ण मूल्य निर्धारण के नाम से जानते हैं, लचीला मूल्य निर्धारण यानी फ्लेक्सिबल प्राइसिंग के नाम से जानते हैं, और परिवर्तन मूल्य निर्धारण यानी वेरिएबल प्राइसिंग के नाम से भी जाना जाता है। जैसे अगर मैं कहूं कि अगर आप लोग एक लाइफबॉय साबुन खरीदने जाते हैं मार्केट में, ठीक है, तो एक लाइफबॉय साबुन का प्राइस कितना है, दस रुपये वाला का दस रुपये है ही, ठीक है। लेकिन अगर आप एक साथ जो है वही साबुन को कोई दूसरा व्यक्ति खरीदने पहुंचता है, तीन लाइफबॉय साबुन खरीदने पहुंचता है, तो उसको कितना का रेट लगाया जाता है, नौ का रेट लगाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं, विभेदीकृत कीमत कहते हैं। अब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, एकाधिकार। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे देख सकते हैं, पूछा गया है 39 में, दीर्घकाल में असामान्य लाभ की प्राप्ति किस बाजार में होती है। तो दीर्घकाल में असमान जो लाभ होता है की प्राप्ति किस बाजार में होती है, अभी मैंने बताया एकाधिकार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 40 और आज के सेट का सबसे लास्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, एकाधिकार में क्रेताओं की संख्या होती है। तो एकाधिकार में क्रेताओं की एकाधिकार यानी क्रेताओं की भी संख्या क्या होती है, एक होती है, याद रखिएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने जो है अभी जो है SET 3 जो है economics का वो कंप्लीट कर लिया है फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। तो दोस्तों इस तरह से आज हम लोगों ने फुल एक्सप्लेनेशन के साथ हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन के साथ जो है आज economics का जो है SET 3 जो है मॉडल पेपर उसे सॉल्व कर लिया है। आशा करते हैं इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपको किसी भी क्वेश्चन को रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बशर्ते कि आप इसे एक बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा और अपने पेन एंड पेपर से जो है कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस मॉडल सेट में देखने को मिला है, हो सकता है कि आपको एग्जाम में इस मॉडल सेट से क्वेश्चन देखने को मिले। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो बिल्कुल अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक और कमेंट करके अपना फीडबैक देना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।